सतना के जिला अस्पताल में पीड़िता से मिलने के बाद सिविल लाइन स्थित महिला थाने में रेप पीड़ित के समर्थन में पहुंची यूथ कांग्रेस प्रदेश उपाध्यक्ष डॉक्टर रश्मि सिंह। बीजेपी कार्यकर्ता पर रेप का आरोप लगाया, कार्रवाई न होने पर बीजेपी पर निशाना साधा। सतना के सिविल लाइन स्थित महिला थाने में शनिवार की दोपहर रेप पीड़ित युवती के समर्थन में यूथ कांग्रेस प्रदेश उपाध्यक्ष डॉक्टर रश्मि सिंह ने बीजेपी कार्यकर्ता पर रेप का आरोप लगाया है। डॉक्टर रश्मि सिंह का आरोप है कि नागौद निवासी नाबालिग युवती के साथ नागौद निवासी युवक ने रेप की वारदात को अंजाम दिया था। इसकी शिकायत लेकर पीड़िता पिछले 6 महीने से थाना और पुलिस अधिकारियों के चक्कर काट रही है और साथ ही साथ दूसरी तरफ दबंग आरोपी सत्ता की आड़ में उल्टा पीड़िता और उसकी मां को शिकायत वापस लेने के लिए दबाव बनाकर प्रताड़ित कर रहा है, जिसके चलते बीते दिन रेप पीड़िता की मां ने तंग आकर जहर खाकर खुदकुशी करने की नाकाम कोशिश कर डाली। कांग्रेस नेत्री डॉक्टर रश्मि सिंह की माने तो इसके बावजूद घटना के पुलिस का दिल नहीं पसीजा। युवती को न्याय दिलाने के लिए उन्होंने सतना पुलिस अधीक्षक अधिकारी से बात की है। फरियादी युवती को लेकर मामले पर उचित कार्यवाही को लेकर डॉक्टर रश्मि सिंह महिला थाने पहुंची। वहीं पर पुलिस ने मामला संज्ञान में लेकर जांच शुरू कर दी है।
दुर्भाग्य का विषय है कि एक नाबालिग बच्ची के साथ दुष्कर्म किया जाता है और जो ये दुष्कर्म किया गया है ये बीजेपी के कार्यकर्ता हैं जिन्होंने उसके साथ ये घिनौना कृत्य किया है। और आज शासन प्रशासन के ऊपर पूरी तरह से दबाव बनाया गया है बीजेपी के कार्यकर्ताओं द्वारा, बीजेपी के विधायक द्वारा। तो हम सभी जो ये नाबालिग बच्ची है इसके परिवार के साथ मिलकर हॉस्पिटल में अभी गए थे, सारी वाकया इसने बताया। तो हम सभी लगे हुए हैं कि इसके साथ निष्पक्ष जांच हो और जो ये पीड़ित है, पीड़ित बच्ची को न्याय मिले और जो मामले को पुलिस प्रशासन द्वारा रफा दफा किया जा रहा है दबाव के कारण, तो हम चाहते हैं कि 376 का मुकदमा कायम हो और हमारी यही मांग है। और एसपी से भी मैंने निवेदन किया है तो एसपी ने भी हमें आश्वासन दिया है कि हम इसको जरूर निष्पक्ष तरीके से जांच करेंगे।
इसमें आपको क्या लग रहा है?
इसमें यही लग रहा है क्योंकि हम महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, महिलाओं के सम्मान की बात करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आज भी महिलाओं को प्रताड़ित किया जा रहा है, महिलाओं को दबाया जा रहा है, वो खुल के अपनी बात नहीं रख पा रही हैं। इसलिए आज मैं खुद उसके साथ चल के आई हूँ क्योंकि उसने निवेदन किया कि दीदी मैं जहाँ पे भी जाती हूँ तो जब मुझसे दबाव दिया जाता है, जब मुझसे बाइट ली जाती है, मुझसे जब पूछा जाता है तो आप मेरे साथ चलिए। तो आज मैं उनके साथ चल के आई हूँ ताकि वो निडर होके अपनी बात रख सके, पुलिस प्रशासन को बता सके।
क्या नाम मैडम आप?
डॉक्टर रश्मि सिंह, सतना जिला पंचायत उपाध्यक्ष, यूथ कांग्रेस प्रदेश उपाध्यक्ष।